मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में होती है जान। पंख से कुछ होता नहीं, हौसलों से उड़ान होती है।
हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल? बढ़िया एकदम। तो कैसे हो आप लोग? आई होप आप सभी बढ़िया होंगे। तो आज हम करने जा रहे हैं exercise 1.3 का Question No.1। तो Question No.1 है prove that root five is irrational. तो हमारा सॉल्यूशन होगा, इसको हम करेंगे कॉन्ट्राडिक्शन मेथड से। तो अब हम लिखेंगे let root five is rational. हम सीधा यहाँ पे हमको इरेशनल प्रूफ, प्रूफ करना है तो हम उसको उल्टा मान लेंगे, तो हम रेशनल मान लेते हैं, तो आ जाएगा रेशनल। तो अब, अब हमारा होगा root five is equals to a by b where a and b are co primes, co primes and b does not equal to zero. तो ये हो गया। अब हम दोनों का स्क्वायर कर देंगे, तो रूट फाइव का whole square is equals to a by b का होल स्क्वायर। अब हम यहाँ लिखेंगे squaring, squaring both, both sides. तो ये हो गया हमारा। अब हमारा रूट फाइव का स्क्वायर क्या होता है, फाइव होता है। तो हम अब लिख देंगे five is equals to a by b का होल स्क्वायर होता है a square by b square. तो अब हम बी स्क्वायर को इधर ले जाएंगे तो आ जाएगा five b square is equals to a square. तो अब हमारा इससे क्या, अगर हम दोनों को फाइव से अगर डिवाइड कर देंगे तो ये तो डिविजिबल हो जाएगा, इसका मतलब ये भी डिविजिबल होगा फाइव से। तब हमारा आएगा a square is divisible by, divisible by five. तो अब हमारा इससे हमारा निकल के आता है, जब ए स्क्वायर फाइव से डिविजिबल है तो यानी ए भी हमारा फाइव से डिविजिबल होगा, तो a is divisible, divisible by five. जब ए, ए से फाइव से डिविजिबल है तो फाइव हमारा फैक्टर होगा, तो five is a factor of, of a. तो अब ए को हम लिख सकते हैं let यहाँ पर हमने ए स्क्वायर को फाइव बी स्क्वायर लिखा था, तो हमको अब ए लिखना है तो हम फाइव सी लिख लेते हैं, फाइव सी क्योंकि फैक्टर है, तो five c for some integer, integer c. तो अब हम इसको ए, ए की वैल्यू हम इसमें पुट कर देंगे तो आएगा five b square is equals to five c का होल स्क्वायर, तो आ जाएगा हमारा five b square is equals to five c यानी ट्वेंटी फाइव, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, सी यानी सी का स्क्वायर हो गया। तो अब फाइव इधर जाके डिवाइड कर देगा तो बी स्क्वायर आ जाएगा हमारा twenty five c square by five, five से फाइव ये फाइव हो जाएगा, तो अब हमारा हो जाएगा b square is equals to five c square. तो इससे आता है hence b square is divisible by, divisible by five. तो अब हम आगे का यहाँ पर लिखते हैं, जब ये हमारा बी स्क्वायर डिविजिबल है तो बी भी होगा, तो b is divisible by, divisible by five, ये भी फाइव से डिविजिबल है, तो जब बी फाइव से भी डिविजिबल है तो फाइव फैक्टर होगा बी का, तो five is a factor of, factor of B. तो फाइव जो है ए और बी दोनों का हो गया। तो हमारा को प्राइम्स कहते हैं कि जब ए और बी हमारा नंबर्स हैं तो उसका ओनली वन होगा कॉमन फैक्टर, तो यहाँ पे दो हो गए, तो अब आ जाएगा hence five is a common, common factor of, factor of A and B. तो ये हो गया। तो but, but this contradicts, contradicts the statement, statement, statement that, that A and B and B are co-primes, co-primes तो thus our assumption, assumption, assumption is wrong. तो आ जाएगा thus root five is rational, rational. तो हेंस, हेंस प्रूव्ड। तो दोस्तों ये था Question No. 5 का solution. अब हम आपको mcq questions देंगे जो आप हमको कमेंट बॉक्स में उसका आंसर कमेंट करिएगा। हाँ तो दोस्तों ये है आपका mcq question से चार्ट हो। हम, मैं पढ़ देता हूँ इन सबको। Question No. 1 है if HCF of 6 and 8 is equals to 2, find LCM. Option A है 22, B 20, C 24, D 25. और Question No. 2 है if LCM of 18 and 24 is equals to 72, find HCF. First part है 4, 10, 12, 6. और Question No. 3 है if HCF of 12 and B is equals to 6 and LCM is equals to 60, find the other number. जो ये हमारा B है इसको हमको फाइंड करना है। ऑप्शन है 26, सेकंड है 30 और थर्ड वाला है 32, फोर्थ है 18। Question No. 4 है if HCF of A and 40 is equals to 40 and LCM is equals to 120, find the other number. हमारा A है 80, B 82, C 42, D 48। तो ये सारे आपके क्वेश्चंस हैं, इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। अगर इनमें से आपको कोई भी क्वेश्चन का solution आपको देखना है तो हमारे Telegram channel पे आप जुड़ सकते हैं, उसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो ये था हमारा आज का ये वीडियो। पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट।